बी टाउन में कई ऐसी अभिनेत्रियां रहीं जिनकी पर्सनल लाइफ एक दुख भरी फिल्म बनकर रह गई। इनमें से एक bollywood की अदाकारा मधुबाला भी हैं। मधुबाला ने भले ही हिंदी सिनेमा में ज्यादा काम नहीं किया, लेकिन आज भी उनकी खूबसूरत आंखें, दिलकश मुस्कान और कातिल अदाओं के फैंस कायल हैं। फैंस ही क्यों, bollywood के कई स्टार्स मधुबाला के प्यार में दीवाने थे, लेकिन मधुबाला की जिंदगी में प्यार की जगह नहीं थी। एक्ट्रेस ने जिससे प्यार किया उससे अहंकार ने अलग कर दिया और जिससे शादी की उससे बीमारी ने। आज हम आपको मधुबाला और उनके पति किशोर कुमार की लव स्टोरी के बारे में बताएंगे। 14 फरवरी 1933 को अताउल्लाह खान और बेगम आयशा के घर जन्मी मधुबाला का असली नाम बेगम मुमताज जहन देहलवी था। मधुबाला की हर अदा और अंदाज में प्यार झलकता था। मधुबाला के दिल में बचपन से ही एक्ट्रेस बनने की तमन्ना और चाह थी, जिसे उन्होंने कड़ी मेहनत और मशक्कत के साथ पूरा किया और उनको पहला लीड रोल मात्र 14 साल की उम्र में मिला था। हालांकि उनकी किस्मत फिल्म महल से चमकी थी। इस फिल्म ने उन्हें जमीन से एक सितारा बना दिया था। इसके बाद मधुबाला ने बैक टू बैक कई सुपरहिट फिल्में दी और कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। अपनी हसीन अदाओं से लाखों दिलों पर राज करने वाली मधुबाला का नाम वैसे कई स्टार्स के साथ जुड़ा। डायरेक्टर किदर शर्मा से लेकर कमल अमरोही तक वो कई सितारों के साथ रिलेशनशिप में रहीं, लेकिन जब उनकी जिंदगी में dilipkumar ने एंट्री ली तो एक्ट्रेस का दिल सिर्फ दिलीप के लिए धड़कने लगा। वहीं मधुबाला की आंखों की चमक और उनकी असीम सुंदरता के आगे dilipkumar भी अपना दिल हार गए थे। मधुबाला के अफेयर के बारे में बात करते हुए उनकी बहन मधुर भूषण ने फिल्मफेयर को दिए एक इंटरव्यू में कहा था, आपा पहली बार प्रेमनाथ के प्यार में पड़ गई थीं। यह रिश्ता छह महीने तक चला। यह धर्म के आधार पर टूट गया था। उन्होंने आपा को धर्म परिवर्तन करने के लिए कहा और उन्होंने मना कर दिया। इसके बाद अगला रिश्ता उनका dilipkumar के साथ था। उनकी मुलाकात भाईजान से फिल्म तराना के सेट पर हुई थी। उन्होंने बाद में संगदिल, अमर और मुगल ए आजम में काम किया। यह नौ साल का लंबा अफेयर था। उन्होंने सगाई भी कर ली थी। dilipkumar और मधुबाला के प्यार के किस्सों से आखिर कौन नहीं वाकिफ है। मधुबाला और दिलीप का प्यार एक समय इतना परवान चढ़ गया था कि दोनों के प्यार के कसीदे पढ़े जाने लगे थे। लेकिन दोनों की लव स्टोरी में विलेन बनने का किरदार मधुबाला के पिता अताउल्लाह ने निभाया था। कहा जाता है कि मधुबाला के पिता की वजह से दिलीप और उनकी शादी नहीं हो पाई थी।
फिल्म नया दौर के दौरान कोर्ट केसेस की वजह से दोनों के बीच अहंकार की ऐसी आग लगी कि दोनों का रिश्ता हमेशा के लिए टूट गया। मधुबाला के लिए dilipkumar ने अपनी फीलिंग्स का जिक्र अपनी ऑटोबायोग्राफी में किया था। दिलीप के मुताबिक अखबारों और मीडिया में आए दिन अफेयर की खबरें पढ़ पढ़कर उन्हें कब मधुबाला से प्यार हो गया उन्हें पता ही नहीं चला था। dilipkumar मधुबाला की एक्टिंग स्किल और खूबसूरती के तो दीवाने थे ही, एक्ट्रेस का झगड़ालू और जिज्ञासु व्यवहार भी उन्हें काफी पसंद था। लेकिन दोनों के बीच रिश्ते इतने खराब हो गए कि ये दुख ताउम्र खत्म नहीं हुआ। dilipkumar ने अपनी किताब में मधुबाला संग टूटे रिश्तों के पीछे उनके पिता का हाथ बताया था। दिलीप की किताब में लिखा है, प्रस्तावित विवाह को एक बिजनेस बनाने के लिए उनके पिता के प्रयास की बदौलत हमारे बीच मामले में खटास आने लगी। इसका नतीजा यह हुआ कि मुगल ए आजम की आधी शूटिंग में ही हमने एक दूसरे के साथ बात करना बंद कर दिया था। हमारे होठों के बीच आने वाले पंख के साथ वो क्लासिक सीन जिसने लाखों लोगों को अपना दीवाना बना दिया था, वो उस वक्त फिल्माया गया था जब हम दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो चुके थे। dilipkumar के साल नौ का रिश्ता होने के बाद भी मधुबाला कभी उनसे शादी नहीं कर पाई। एक्ट्रेस ने अचानक लेजेंडरी सिंगर Kishore Kumar से शादी करके सभी को हैरान कर दिया था। kishorekumar मधुबाला से बहुत प्यार करते थे। वो मधुबाला की खूबसूरती के इस कदर दीवाने थे कि उन्होंने मधुबाला संग शादी करने के लिए अपना धर्म भी बदल लिया था। हालांकि मधुबाला के लिए ये शादी महज गुस्से में उठाया गया एक गलत फैसला था, जिस पर वह आखिरी दम तक मलाल करती रहीं। dilipkumar से अलग होने के बाद मधुबाला ने बिना देर किए kishorekumar से शादी करने का फैसला किया था। किशोर पहले से ही मधुबाला के प्यार में गिरफ्त थे। ऐसे में उनसे शादी करने के प्रस्ताव को उन्होंने बिना देर के स्वीकार कर लिया। 1960 में शादी कर ली। इनके इस कदम ने dilipkumar की जिंदगी में तूफान ला दिया था। मधुबाला की बहन मधुर ने एक इंटरव्यू में कहा था, दिलीप से अलग होने के बाद भी मधुबाला उनसे बहुत प्यार करती थी। मधुबाला ने गुस्से में आकर Kishore Kumar से शादी करने का फैसला किया था। साल 1957 में मधुबाला को पता चला था कि उनके दिल में छेद है। ये बीमारी उन्हें जन्मजात थी। इसके बाद उनका प्रॉपर इलाज चल रहा था, लेकिन अचानक उनके नाक और मुंह से खून निकलने लगा था, जिसकी वजह से उन्हें लंदन में इलाज कराने के लिए जाना पड़ा। इलाज के दौरान डॉक्टर्स ने kishorekumar को बताया कि मधुबाला की हालत क्रिटिकल है और वो ज्यादा से ज्यादा दो साल तक जी पाएंगी। जब मधुबाला लंदन से वापस आईं तो kishorekumar ने उन्हें अकेला छोड़ दिया था। मोहब्बत और शादी की कशमकश में फंसकर मधुबाला ने अपनी बीमारी से जंग हार कर 23 फरवरी 1969 में इस दुनिया को अलविदा कह गईं।
हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।